हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनीत और मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल you and मी पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो, मैंने अपने चैनल you and मी पर एक वास्तु से रिलेटेड और दूसरा टोने टोटके से रिलेटेड वीडियोस में डालता हूँ, जो कि काफ़ी अच्छी लाइक की गई हैं और शेयर की गई हैं। तो बीच में मैंने आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड भी वीडियो डाली गई थी, क्योंकि मैं मानता हूँ स्टॉक मार्केट एक side by side income generate करने का बहुत ही बेहतरीन तरीका है। तो आप उन वीडियोज़ को भी ज़रूर देखिए, क्योंकि साइड बाय साइड यदि कोई भी इनकम जनरेट होना बुरा नहीं माना जाता, बहुत ही शुभ माना जाता है, तो आप साइड बाय साइड उसको भी कर सकते हैं। तो देखिए, सोचिए, समझिए और फिर उसके बारे में फैसला लीजिए। फिर वापस मैं अपने वास्तु दोषों के ऊपर टोने टोटके को लेकर वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ पहले की तरह आप हमारी इन वीडियो को भी लाइक और शेयर किया जाएगा। तो दोस्तों, Money Plant का पौधा आप देखेंगे अब वर्तमान समय में हर घर में मिलता है, क्योंकि Money Plant के पौधे को हम काफ़ी शुभ मानते हैं। तो इसका वास्तु लाभ कैसे उठाया जा सकता है? Money Plant को वैसे तो लोग कहीं भी रख देते हैं, लेकिन इसको कहाँ रखें जहाँ पर इसका सबसे अधिक लाभ मिल सके। तो पहले मानता हूँ कि जितना हरा भरा यह पौधा रहेगा उतना ही अधिक लाभ देने वाला होता है। पहला पॉइंट अगर आप देखें तो जितना हरा भरा यह पौधा होगा उतना ही यह लाभ देने वाला होता है और उतना ही यह शुभ भी होता है। क्योंकि कई बार होता है कि हम इसको पानी में भी लगाते हैं, बॉटल वगैरह में पानी डाल के उसमें इसकी टहनी को डाल देते हैं और यह कंटिन्यू ग्रोथ करता रहता है। तो यह माना जाता है कि जितना भी इसके पत्ते चौड़े होंगे और इसकी लंबाई बढ़ती जाएगी, वैसे ही आपकी ग्रोथ या वेल्थ क्रिएशन भी बढ़ती जाएगी। तो यह एक शुभ है पेड़ और पौधा होता है और जितना हरा भरा यह रहेगा उतना ही आपके लिए लाभदायक होगा। दूसरा, यह शुभ होता है इसीलिए इसको ज़मीन पर न फैलने दें दोस्तों, क्योंकि ज़मीन पर फैलने से इसकी जो शुभ देने वाली जो एक अच्छी एक पॉजिटिव एनर्जी मानी जाती है वो नुकसानदेह, वो ज़मीन पर गिरी गिरी नहीं होनी चाहिए। तो इसको शुभ मानते हैं इस पौधे को, इसीलिए इसको ऊपर की तरफ चढ़ने दें, एज ए बेल इसको ऊपर की तरफ चढ़ने का रास्ता बना के रखें तो आपके लिए बेहतर होगा, ज़मीन पर इसको फैलने ना दें। दूसरा दोस्तों, नेक्स्ट में जाएंगे तो सबसे शुभ इसको कहाँ रखा जाए दोस्तों। सबसे शुभ इसको हम ई एस यानी कि आग्नेय कोण जो होता है हमारा वो होता है ईस्ट और साउथ का कॉम्बिनेशन कोण। जहाँ पे ईस्ट और साउथ का कॉम्बिनेशन होता है वो हमारा आग्नेय कोण होता है। वहां पर अगर हम Money Plant को रखते हैं तो वो सबसे शुभ माना जाता है, वो बहुत ही बेहतरीन माना जाता है और वहां पर इस पेड़ की ग्रोथ भी सबसे ज़्यादा ही होती है। दूसरा, इसको कहाँ ना रखें दोस्तों, Money Plant को आप कभी भी नॉर्थ ईस्ट की साइड पर कभी ना रखें, यह लाभ देने की स्थिति में वहां पर नहीं होता। इसको रखने की जो स्थिति होती है वो ईस्ट और साउथ का कॉम्बिनेशन वो बेहतर होता है, तो वहां पर रखें अपने घर के और Money Plant को वहां पर कभी भी जमीन पर फैलने ना तो, तो यह आपके फैमिली के लिए शुभ रहेगा और आपके वेल्थ क्रिएशन के लिए भी अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो हम आपको बताते हैं और इनका आप लाभ उठाइए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। Thank you, thank you for watching और हमारे साथ बने रहिए you and मी पे।